नमस्कार दोस्तों, कल DRDO ने डिफेंस रिसर्च डेवलपमेंट ऑर्गेनाइजेशन ने सक्सेसफुली टेस्ट किया है stand off anti tank missile. इसको बोला जा रहा है संत, एस ए एन टी। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, India successfully flight test indigenous stand off anti tank missile. तो इसको हम डिटेल से समझेंगे। आपके मन में कई सारे क्वेश्चन आ सकते हैं। स्टैंड ऑफ मिसाइल का मतलब क्या होता है, ये एंटी टैंक मिसाइल क्या है, इंडिजीनियसली इसको क्यों बोला जा रहा है, बहुत सारी चीजें आपको पता चलेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले अगर आप UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं या फिर StudyIQ dot com visit कर सकते हैं, वहां से सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जा सकते हैं, वहां पर आप स्टोरीज में जो एमसीक्यूज हैं उसको अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है, हम इसकी चर्चा क्यों कर रहे हैं। सैटरडे की बात है, इंडियन एयरफोर्स और जो defence research and development organisation है, दोनों ने मिलकर सक्सेसफुली फ्लाइट टेस्ट किया है stand off anti tank missile. अब यहां पर स्टैंड ऑफ का मतलब क्या है? देखो, स्टैंड ऑफ वेपन उसको कहते हैं कि मतलब आपने अपने एनिमी के ऊपर प्रहार तो कर दिया और एनिमी आपके ऊपर प्रहार करे उसके पहले ही आप वहां से चले जाओ। मतलब कि जो भी आप प्रहार कर रहे हो, मतलब कि आपने मिसाइल लॉन्च किया हेलीकॉप्टर से, फाइटर जेट से, तो आप स्टैंड ऑफ हो, मतलब कि दूर पर खड़े रहकर ही आप अटैक कर सको, इस तरह की जो कैपेबिलिटी आ जाती है उसी को हम कहते हैं स्टैंड ऑफ वेपन। तो यहां पर हम बात कर रहे हैं संत की, stand off anti tank missile. मतलब कि एक ऐसा मिसाइल जब आप लॉन्च कर रहे हो तो एनिमी का जो इक्विपमेंट है, चाहे वो टैंक हो सकता है, कोई भी वेपन हो सकता है, वहां पर आप उसको डिस्ट्रॉय करना चाहते हो तो उसकी कैपेबिलिटी को यहां पर अभी पोखरन रेंज में DRDO और आईएफ ने मिलकर इसको टेस्ट किया है। और ध्यान रखिएगा ये इंडिजिनियसली डेवलप किया गया है, जो भी इसका डिजाइन है, जो भी इसको डेवलप किया गया है ये इंडिजिनियसली है और हेलीकॉप्टर से आप लॉन्च कर सकते हैं। क्योंकि मैं आपको बता दूं, ये जो हेलीकॉप्टर की बात हो रही है ये रशियन ओरिजिन का हेलीकॉप्टर है एम आई थर्टी फाइव। तो ये जो एम आई थर्टी फाइव हेलीकॉप्टर है इसके अंदर पहले जो वेपन था वो रशिया वाला ही मिसाइल लगा हुआ था, लेकिन अच्छी बात है कि यहां पर अब हम अपने देश का बना हुआ जो वेपन है, मिसाइल है, उसको इसके अंदर फिट कर सकेंगे। अब देखिए इसके अंदर जो बात कही जा रही है DRDO के द्वारा कि हमने इसके अंदर जो भी अचीव करना था, मतलब इस टेस्टिंग के माध्यम से जो भी हम चाहते थे वो अचीव हो चुका है। जैसे कि बताया जा रहा है कि ट्रायल के दौरान जो ट्रैकिंग एल्गोरिदम है, जितना भी एवियोनॉम, एवियोनिक्स है, integrated software, release mechanism, advance guidance, सारी चीजें जो सेटिस्फैक्ट्री लेवल की होती हैं वो हमने अचीव किया है। इसके अंदर ट्रैकिंग सिस्टम वगैरह सब कुछ लगा हुआ था। मैं अभी आपको जस्ट एक वीडियो दिखाता हूं। जैसा कि आप देख सकते हो ये DRDO के द्वारा ट्वीट किया गया है, indigenously design and developed helicopter launched stand off anti tank missile was successfully flight tested from Pokhran range. और इन्होंने DRDO ने ये पर्टिकुलर वीडियो डाला है, आप इसको यहां पर देख सकते हैं।
तो जैसा कि आपने देखा, ये जो पर्टिकुलर मिसाइल है वो एग्जैक्ट टारगेट पर जाकर जो है वो अटैक कर पाया है। और यहाँ पर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ये कहना था कि इसके अंदर कैपेबिलिटी है कि 10 किलोमीटर की रेंज के ऊपर ये टारगेट कर सकता है। मतलब आप 10 किलोमीटर दूर रहकर भी यहाँ पर अगर किसी एनिमी का टैंक वगैरह है, जो भी वेपन है, आप उसको डिस्ट्रॉय कर सकते हैं। और ये कैसे पॉसिबल हो पाता है, मतलब इतना प्रिसीजन जो अभी आपने वीडियो के अंदर देखा, एग्जैक्टली उसी पर्टिकुलर टारगेट पर जाकर लगा है। तो बताया जा रहा है कि इस पर्टिकुलर मिसाइल में एम एम डब्ल्यू सीकर लगा हुआ है, state of the art technology का जो एम एम डब्ल्यू सीकर है वो लगा है। ये क्या करता है, प्रिसीजन जो स्ट्राइक कैपेबिलिटी है उसको इंश्योर करता है। अगर मैं फर्दर आपको इसके बारे में बताऊं, SANT के बारे में बताऊं, तो इसको डेवलप किया गया है, डिजाइन किया गया है by Hyderabad based research centre Imarat, RCI इसको कहते हैं, रिसर्च सेंटर इमारत, इनके द्वारा इसको डेवलप किया गया है इन कोऑर्डिनेशन विथ DRDO की जितनी लैब्स हैं उनके साथ मिलकर, और साथ ही साथ देश के अंदर जो कुछ इंडस्ट्रीज हैं उन्होंने भी इसके अंदर सपोर्ट किया है। मतलब पूरा आप एक प्रकार से कह सकते हैं कि देश में बनाया हुआ है। अब इसकी वजह से क्या होगा कि हमारी जो इंडियन एयरफोर्स है उसकी जो कैपेबिलिटी है, स्ट्रेंथ और ज्यादा बढ़ेगी। इसके अलावा मैं आपको यह भी बताऊं कि इंडियन एयरफोर्स का ये आप कह सकते हैं तीसरा वेपन यहां पर दिया जा रहा है। मतलब ये जो पर्टिकुलर टेस्ट किया गया है, it is third in the series of indigenous stand off weapon. जैसे कि अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो भी बनाया था लॉन्ग रेंज बॉम्ब के बारे में, भारत ने इसको भी डेवलप कर लिया। फिर उसके पहले स्मार्ट एंटी एयरफील्ड वेपन उसको भी डेवलप किया था। ये सभी आपका स्टैंड ऑफ वेपन के अंदर ही आएंगे। पिछले साल की बात है, यहां पर उड़ीसा में भी जो संत मिसाइल है उसको टेस्ट किया गया था और इसके अंदर कैपेबिलिटी हमने हासिल की थी lock on after launch and lock on before launch. ये सब कुछ इसके अंदर देखने को मिलता है। और जाहिर सी बात है कि जब इस तरह की जो इंडिजिनस कैपेबिलिटी आती है तो आत्मनिर्भर जो हम डिफेंस की बात करते हैं वो हम अचीव कर सकते हैं, क्योंकि हमने इसके अंदर एडवांस टेक्नोलॉजीज की जो कॉन्फ़िगरेशन है उसकी टेस्टिंग की है। अब क्वेश्चन यहां पर एक और चीज आएगा कि क्या ये इंडियन एयरफोर्स के लिए है? बिल्कुल, यहां पर जैसा मैंने आपको बताया M I thirty five attack helicopter के माध्यम से हम इसको अटैक कर सकते हैं। और अभी प्रेजेंट में अगर आप देखोगे तो M I thirty five helicopter के अंदर जो मिसाइल लगा हुआ है उसकी कैपेबिलिटी सिर्फ 5 किलोमीटर रेंज की है और उसको कहा जाता है शुत्रुम। ये, ये हमने रशिया से ही परचेज किया है, वो रशिया ओरिजिन का ही मिसाइल है शुत्रुम। तो ये 5 किलोमीटर की रेंज है और जाहिर सी बात है अब हमने देश के अंदर खुद ही इसको डेवलप कर लिया जिसकी रेंज 10 किलोमीटर आपको देखने को मिलेगी। और ये जो एम आई थर्टी फाइव हेलीकॉप्टर है इसमें आपको और भी कई वेपन्स देखने को मिलते हैं। ट्वेंटी थ्री एम एम कैनन हो गया, twelve point seven M M gun हो गया, फाइव हंड्रेड के जी पंप, बहुत सारी चीजें आपको एम आई थर्टी फाइव के अंदर देखने को मिलेगी। प्लस साथ में ये वाला जो संत मिसाइल है, stand off anti tank missile, वो भी अब इसके अंदर डिप्लॉय किया जाएगा। तो ये पूरी खबर थी, I hope कि सब कुछ आपको जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक क्वेश्चन आपके लिए, क्या बता सकते हो which is the first tactical Surface to surface missile of India, ये आपको बताना है। इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप जुड़ सकते हैं। साथ ही साथ UPSC या फिर किसी भी exam की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिए। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.